हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। कस्तूरबा विद्यालय से शिक्षक भर्ती का नया एडवर्टीजमेंट सुल्तानपुर से vacancy है। सरकारी स्कूल में शिक्षक बनने का ये काफ़ी अच्छा मौका है। कोई एग्ज़ाम नहीं, कोई इंटरव्यू नहीं, निःशुल्क आवेदन करना रहेगा। आयु, वेतन, योग्यता पूरी जानकारी इस वीडियो में आप लोगों को दी जाएगी, जो भी कैंडिडेट इच्छुक रहेंगे आवेदन करने के। vacancy कार्यालय जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी सुल्तानपुर से है। विज्ञप्ति 27 अगस्त 2024 को जारी की गई और इसमें जो है केवल महिला कैंडिडेट ही आवेदन कर सकती हैं। पूर्णकालिक शिक्षिका मैथ्स की, हिंदी संस्कृत की vacancy है। अंशकालिक शिक्षिका में कंप्यूटर, शारीरिक शिक्षा, लेखाकार की vacancy है। मुख्य रसोइया, सहायक रसोइया और चपरासी की vacancy है। तो आरक्ष इसमें भी जो है आरक्षण है, जैसे कि पूर्णकालिक शिक्षिका गणित में एक vacancy अनुसूचित जाति, एक ओबीसी के लिए है। हिंदी और संस्कृत में एक अनुसूचित जाति के लिए है। अंशकालिक शिक्षिका कंप्यूटर में एक अनुसूचित जाति के लिए, एक ईडब्ल्यूएस के लिए है। और फिजिकल एजुकेशन में दो vacancy जो कि जनरल कैटेगरी के लिए है। लेखाकार में अनुसूचित जाति और के लिए एक और ओबीसी के लिए दो vacancy है। ठीक है, एट्थ पास कैंडिडेट मुख्य रसोईया, सहायक रसोईया, चपरासी के लिए आवेदन कर सकते हैं। अलग अलग सैलरी रहती है। पूर्णकालिक शिक्षिका में 24,200 सैलरी रहती है। अंशकालिक शिक्षिका के लिए 10,780 सैलरी रहती है। ठीक है, वहीं पर कॉमर्स वाले कैंडिडेट जो कि लेखाकार के लिए आवेदन करेंगे 12,100 सैलरी इसमें रखी गई है। यदि आपने ग्रेजुएशन किया हुआ है, बीएड किया हुआ है और सी टेट paper टू या फिर आपके राज्य का paper टू आपका क्वालिफाई है तो आप गणित, हिंदी, संस्कृत के लिए आवेदन कर सकते हैं। कंप्यूटर टीचर के लिए स्नातक और आपके पास कोई भी कंप्यूटर का डिग्री डिप्लोमा होना चाहिए। शारीरिक शिक्षा के लिए बीपीएड, सीपीएड वाले या डीपीएड वाले अप्लाई करते हैं। लेखाकार के लिए बता दिया कि इसमें जो है कॉमर्स वाले कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे। साथ में कंप्यूटर का डिप्लोमा डिग्री होना ज़रूरी है। 25 से 45 वर्ष जो है इसमें उम्र है। यदि आप आवेदन करने के इच्छुक हैं और आप इस आयु सीमा के अंतर्गत आते हैं, आवेदन करना चाहते हैं तो आवेदन करिएगा। ऑफिशियल वेबसाइट है Sultanpur dot N I C dot in, Uttar Pradesh में ये vacancy है। आवेदन करने के लिए आपको एप्लीकेशन फॉर्म लेना है और इस एड्रेस पर भेजना है 15 सितंबर 2024 शाम 5 बजे तक। कार्यालय जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी Vivek Nagar Sultanpur, pin code 228001। किसी भी राज्य के कैंडिडेट यहाँ आवेदन कर सकते हैं स्पीड पोस्ट या रजिस्टर पोस्ट के द्वारा।
कई कैंडिडेट जो है वो पूछ रहे थे कैसे जो है आवेदन करना है, पता ही नहीं चलता है। तो देखिए मैं आप लोगों को यहाँ बता देती हूँ, ये नोटिफिकेशन सबसे पहले जो है ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे। यहाँ पर जैसे ही आप आते हैं, लिंक आप लोगों को वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसमें थोड़ा नीचे आना है, यहाँ पर क्लिक करना है, application form for selection on contractual basis in Kasturba Gandhi residential girls school. आवासीय विद्यालय है, सैलरी के साथ में आवास की सुविधा भी रहती है और कॉन्ट्रैक्ट बेस पर ही vacancy आती है। यहाँ पर एक साल आप काम कर लेते हैं, फिर आगे आगे आपको हर साल जो है यहाँ पर फॉर्म अप्लाई करना होता है और आप यहाँ बने रहते हैं। ठीक है, इस पर आप क्लिक कर लेंगे। क्लिक करने के बाद नेक्स्ट जो पेज ये आएगा, एंडिंग date जिसमें लिखी हुई है 15 सितंबर 2024। यहाँ फाइल है, व्यू पर क्लिक करेंगे तो केवल देख सकते हैं नोटिफिकेशन और एप्लीकेशन फॉर्म। और अगर आपको डाउनलोड करना है तो ये रेड कलर का है, क्लिक here to download, इस पर आप क्लिक कर लेंगे। ठीक है, तो ये पूरा नोटिफिकेशन आपके सामने आ जाएगा। इसको अच्छे से रीड करना है और रीड कर लिया आपने, उसके बाद नीचे एप्लीकेशन फॉर्म है। ठीक है, तो पूरा जो है ये 5 पेजेस की पीडीएफ फाइल है, जिसमें आपको 5 नंबर पेज जो है जिसमें एप्लीकेशन फॉर्म है, इसे आपको डाउनलोड करके फिल कर लेना है। प्रिंट करके फिल कर लेंगे। इसमें जो है फ़ोटो लगाएंगे और कोई मिस्टेक नहीं करनी है, लास्ट में जो है अपना साइन कर देना है। ठीक है, अब इसके साथ में अपने 10th के बाद के जितने भी आपके सर्टिफिकेट, डिग्री, डिप्लोमा है, सब लगा देने हैं आपको। आवेदन पत्र के साथ में 2 लिफाफे जिनमें प्रत्येक पर 42 42 रुपीज़ का डाक टिकट लगा हो, आपको अटैच्ड करना है। ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। आवेदन पत्र के लिफाफे के ऊपर मोटे अक्षरों में कस्तूरबा गांधी आवासीय बालिका विद्यालय में पद नाम और विषय, आवेदित आरक्षण वर्ग किस आरक्षित वर्ग से आप, ये, ये तीनों चीज़ें आपको उसमें अंकित करना ज़रूरी है। ठीक है, और दिए गए एड्रेस पर आप लोगों को भेज देना है, बस इतना ही करना है। पुरुष अभ्यर्थी उपरोक्त पद हेतु आवेदन न करें। ठीक है, तो बहुत ही सिंपल तरीके से भेजना है आप लोगों को, सामान्य डाक द्वारा नहीं भेजना है, स्पीड पोस्ट या रजिस्टर पोस्ट ही करनी है, तभी आप लोगों का ये एप्लीकेशन फॉर्म और डॉक्यूमेंट, जितने भी एजुकेशनल डॉक्यूमेंट हैं उनकी फ़ोटोकॉपी उसमें लगानी है, ओरिजिनल कहीं पर भी नहीं भेजना है। ठीक है, लिंक आप लोगों को वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Thank you.